एक बार फिर से स्वागत है आपका बाबा आयुर्वेदा में, जिसमें मैं आपको बताता हूं आयुर्वेद से जुड़ी सभी जानकारियां। और आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी जड़ी बूटी के बारे में जिसकी सही जानकारी अभी तक यूट्यूब पर नहीं दी गई है। ये पौधा है गुनकिरी का, जिसे आयुर्वेद में मयूर शिखा के नाम से जानते हैं। आयुर्वेद में एक और पौधा है, उसे भी mayurshikha के नाम से जानते हैं, परंतु आयुर्वेद में उसका नाम सीखनी या केकी शिखा के नाम से ही जानते हैं। वीडियो में जिस पौधे को आप देख रहे हैं उसे हमारी भाषा में गुनकिरी और आयुर्वेद में mayurshikha के नाम से जानते हैं और इसका वानस्पतिक नाम Adiantum Caudatum है। आपकी भाषा में इसका क्या नाम है और इसे किस समस्या में प्रयोग करते हैं, कृपया कमेंट कर ज़रूर बताएं। gunkari का पौधा आयुर्वेदानुसार हंसराज के वर्ग की एक वनस्पति है, परंतु हंसराज, hanspadi और mayurshikha मतलब gunkiri में भेद कर पाना बहुत ही मुश्किल काम है। इसमें अच्छे अच्छे वैद्य लोगों के पसीने छूट जाते हैं। gunkari का पौधा सबसे ज़्यादा पहाड़ी क्षेत्रों में देखने को मिलता है। यह ज़्यादातर पहाड़ी ढलानों पर ही होता है। इसकी जड़ से अनेक शाखाएं निकलती है जो चारों दिशाओं में फैली रहती है। इसकी नई शाखा पर रुए आसानी से देखे जा सकते हैं जो बाद में झड़ जाते हैं। इसकी शाखा जिस पर पत्ते लगते हैं वह हल्की बैंगनी काले रंग की होती है, जिन पर बहुत सारे पत्ते लगते हैं। इन पत्तों के बीच में अंतराल कम होता है। इन पत्तों की आकृति बिल्कुल मोर की शिखा जैसी होती है, इसी कारण इस पौधे को mayurshikha के नाम से जानते हैं। यह mayurshikha का पौधा पूरे भारतवर्ष में बरसात के दिनों में आसानी से देखा जा सकता है। यह एक वर्षजीवी पौधा होता है, इसलिए यह सर्दियों के दिनों में जीवित रहता है। आज भी गांव में पहाड़ी लोग इस पौधे का इस्तेमाल खांसी से छुटकारा पाने के लिए करते हैं। वो इसके पत्तों को या तो ऐसे ही खाते हैं या फिर इसके पत्तों का स्वरस निकालकर उसमें शहद मिलाकर चाटते हैं। उनका मानना है कि इस उपयोग से उनकी खांसी में बहुत जल्दी आराम होता है। mayurshikha का पौधा बुखार उतारने के काम में भी आता है। इसे गिलोय या अन्य जड़ी बूटियों के काढ़े में मिलाकर बुखार उतारने के काम में लिया जाता है। इन सब के अलावा mayurshikha का पौधा दाद, खाज, खुजली अर्थात चर्म रोगों को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए आप इसके संपूर्ण पौधे को पत्थर पर पीसकर चर्म रोग पर लगा सकते हैं और इसके साथ अगर पवाड़ के बीजों को भी पीसकर लगाया जाए तो यह चर्मनाशक लेप और शक्तिशाली बन जाता है।
तो दोस्तों, ये थी gunkiri मतलब mayurshikha के बारे में मेरी जानकारी। आपको यह जानकारी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जो कि बिल्कुल फ्री है। बाकी स्वस्थ रहो, रोज लो, मौज लो।